ये क्योशन देखे, SSC Railway और UP Police सभी एग्जामों पे लिए important है, निमनर्खित में से कौन सहयुक्त संख्या है, ठेके, तो यहाँ पे पुछा गया है, कौन सहयुक्त संख्या है, इससे पहले आप लोग यह समझ लेजिए, अब हाज संख्या क्या होती है, यह तो आप लोग ज कटेगा, ठेके, जैसे 29 है, तो यह 1 से कटेगा, या 29 से कटेगा, तो यह होती है बास संख्या, जो 1 से कटे या स्वैंग से कटे, तो अब देखे, यहाँ पे संख्या पुछा गया है, यह संख्या क्या होती है, जैसे 4 है, 9 है, यह संख्या है, अब 4 क्या है, एक से भी कटे तो संख्यां क्या होती है ऐसी संख्या जो एक से कटे स्वेंग से कटे और एक और संख्या से कटे तो उसे बोलते हैं संख्या जैसे नौ देखिए एक से कटेगा तीन से कटेगा और नो से यहां पर एक से कट रहा है स्वेंग से कट रहा है लेकिन एक और संख्या से कट रहा ह 9 से भी कट रहा है 8 से लिक रहा है तो आप देखे एक से कट रहा है 8 से कट रहा है लेकिन आप देखे ये 3 नंबर ऐसे हैं जिनसे ये कट रहा है तो ये संख्या नहीं होगी संख्या क्या होगी एक से कटे स्वेंग से कटे और एक और संख्या से कटे तो ऐसी संख्याओं को बोलते हैं सेम संख्या है ठीक है अलग से एक से ज़्यादा संख्या है नहीं होनी चाहिए ठीक है एक से कटेगा स्वयंग से और एक संख्या और है जिससे ये कटेगा ऐसी संख्याओं को बोलते हैं सेम संख्या है जैसे यहाँ पर आप यहाँ आप दो लिए गए हैं, तो चौथा आपने समिसाही है, 273, 273 ऐसी संख्या है, जो एक से कटेगा, तेन से कट जायाएगा, और 283 से ही कटेगा, ठेके, तो 273 में देखे, एक है और 283 स्वैंग है, और 3 एक अलग से संख्या है, जो उससे कट रहाँ है, तो 283 जो है संख्या हो जाएग और संख्याओं को चेक करेंगे तो ये ऐसी संख्याओं हैं अबाज संख्याओं या तो एक से कटेंगी या तो स्वैंग से तो ये सारी अबाज संख्याओं हैं केवल 273 ही संख्याओं जो एक से कटेगा 3 से और 273 से ठेके तो सैयुक संख्या आखरी बार सुन लिजे क्या होती हैं जो एक से कटे, स्वयंग से कटे और अलग से एक संख्या से और कटे तो उसे बोलते हैं सैयुक संख्या अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेगा और चैनों को जरूर से सत्या करेगा